sushant singh rajput के फ्लैट में शिफ्ट हुई adah sharma. और एक्टर adah sharma ने बताया कि कैसा होता है एहसास और क्यों चुना sushant singh rajput का house. The Kerala story fame adah sharma ने बीते साल खूब ऊंची उड़ानें भरी है, लेकिन बीते साल खबर आई थी कि adah sharma ने sushant singh rajput का फ्लैट किराए पर लिया है, लेकिन अब खबर आ रही है कि adah sharma ने sushant singh rajput के फ्लैट में शिफ्ट हो गई है। लेकिन पिछले टाइम से खबर आ रही थी कि adah sharma ने sushant singh rajput का बांद्रा वाला फ्लैट ले लिया है, लेकिन अब एक्टर ने इस पर अपनी चुप्पी तोड़ी है और adah sharma ने सच बताया है। और adah sharma ने बताया है कि वह चार महीने पहले ही sushant singh rajput वाले घर में शिफ्ट हुई है और वो अब एक नए आशियाने में पूरी तरह से सेट हो गई है। और adah sharma ने बताया है बहुत से लोगों ने उन्हें sushant singh rajput वाले फ्लैट में रहने से रोकने की कोशिश की थी। और अदा ने आगे बताया है कि मैं, मैं चार महीने पहले फ्लैट में शिफ्ट हुई हूँ, लेकिन मैं अपनी फिल्म बसर और द केरल स्टोरी की ओटीटी रिलीज में बिजी थी। उसके बाद कुछ समय मैंने मथुरा में बिताया है। adah sharma ने आगे बताया है मैं अब तक बांद्रा में एक ही घर में रही हूँ और यह पहली बार है जब मैं वहां से बाहर निकली हूँ। मैं वाइब्स के प्रति बहुत सेंसिटिव हूँ और यह जगह मुझे पॉजिटिव वाइब्स देते हैं। केरल और मुंबई में हमारे घर पेड़ों से घिरे हुए हैं और हम पक्षियों को खाना खिलाते थे और इसलिए ही मैं एक ऐसा घर चाहती थी जहां से नज़ारे दिख सके और पक्षियों को दाना डालने के लिए पर्याप्त जगह मिल सके। हालांकि adah sharma ने यह भी कहा है कि उन्हें कि उन्होंने लोगों की कभी परवाह नहीं की, वो हमेशा अपने दिल की सुनती है, इसलिए उनके मन में sushant singh rajput के फ्लैट फ्लैट में शिफ्ट होने को लेकर कोई संदेह नहीं था। और adah sharma ने सुशांत के फ्लैट को पांच साल के लिए किराए पर लिया है। हालांकि आपको बताते चले चौदह जून दो हज़ार बाईस को sushant singh rajput ने इसी घर में सुसाइड की थी। हालांकि sushant singh rajput के पिता इंसाफ का इंतजार आज भी कर रहे हैं। लेकिन फिलहाल के लिए इतना ही। आप क्या कहना चाहेंगे इस पर कमेंट करके कमेंट बॉक्स में अपनी राय हमें जरूर बताएं।